सबस्कारब करें अपने यूट्यूब चैनल लेटेस्च नोटिफेक्शन पाने के लिए क्या नाम से मार्केट मिल जाती है, क्या इसकी स्ट्रेंद रिती है, यूज क्या क्या रहते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या रहते हैं, डोज कितनी मात्रा में दी जाते हैं, किस समय इसकी लोवर डोज दी जाती है, कभी इसकी हायर डोज दी जाती है, और वीडियो के लाश सिखते हैं तो हेलो फ्रेंड्स नमस्सें दोस्तों यहां टेबलेट दो दवाओं ट्रामाटोल ता परासिटामोल का को मिनेशन है और इसमें चैनल असेटेमोल परांतों जो ट्रामाडोल है एक ओपीड एनालजेसिक है जिसे नाकोटिक ड्रग भी गयते हैं और जो परासीटामोल है एन्टी पाइरेटिक एनालजेसिक तर्था थोड़ी मात्रा में देने पर एन्टी इंफ्लामेटिक का काम करती है दोस्तों सबसे पहले सवाल आता है करते है तो जब इसको ट्रामाडोल के साथ में एक किया जाता है उससमे परासीटामोल ट्रामाडोल की जो पैंकिलिंगि ईफक्त है जो दर्थ को खत्म करने की क्यृमता है उसको बढ़ा देता है जिस कारण से कम मात्रा में देने पर भी यह उतना ही अच्छा अशर करता है यतना की जढ़ा मात्रा में देने पर करता है इसी कारण से परकारा के साथ में एड़ की आ गया है इदी कि आएड़ के साथ वा कारं होने कि आपको ईました की एड़ portable का प्रिस्क्रिशन पर ही इस दवा को लेना चाहिए दोस्तों जब भी आप इसको मेडिक स्टोर पर खईदने जाते हैं आप यह अपने जंदिक नाम ट्रामडोल परसेटमों से नहीं मिलती है इसके लिए आपको ब्रांड नेम क्या होगता होती है जी से आप ट्रेड नेम भी कह आती है अल्राशेट की अलावगों बात कि जाए थे कालपोल टी टेब्लेट ट्रेप टेपलेट गुद्रिल टेब्लेट डॉलल टी टेबलेट और अर्जैन डोल टेबलेट यह कुछ इसकी पूपुलर में ब्रांड बतेरों हो सकता है इन सभी ब्रांड के अलाव को दोस्र से स्टूर की जा सकती क्योंकि जो कर जंडिक नाम है जो उसका और रहता है दोस्तों इसकी ब्राण नेम को जानने बाद बढ़ लेटें इसकी यूज की तरफ क्या कि यूज लिए जाते हैं जैसा कि एप्रोपर्टी रखने वाली दवा है तो मोड़े टूशिवियर पें मध् को भी यह दवा ठीक करती है यदि कोई व्यक्ति है किसे का accident हो गया जिसका उसको चोट लगई हो कोई खिलाडी यह खेलते समय उसको चोट लगई हो यह कोई किसान यह मजदूर है उन्हें किसी काराण से चोट लगई हो तो उस दर्द को भी ठीक करने के लिए यह जो टेबले या स्ट्रेंड कोई मरोड या खिचाव हो गया हो जिस कारण उसको दर्द हो रहा हो तब यह दवा पैसेंट दो दी जा सकती है अब अगर बात की जाए किसी भी प्रकार के दर्द को ठीक करने के लिए यह ट्रामा डोलता था पैर सिटमोल कॉमिनिस की टेबलिट डॉक्टर द यह ट्रामा डोलता पैर सिटमोल कॉमिनेशन की टेबलिट दी जाती जिस्सों की बोडी में उसके दर्द है वो कम हो और उनासा चोडने में उसको सहायता मिल सके और यह जो प्रिस्किप्शन है सिफ और सिफ साइकेट्रिक डॉक्टर देते हैं क्योंकि जो नसा चुडाने पाली दवईयां हैं जो नसा सुड़ाने काम करते साइकेटिक डॉक्टर करते हैं यदि आप में से भी कोई नसा चोड़ना चाहता है किसी भी परकार मिल जाएगा वहां किलिक करके देख सकते हैं साथी डिसक्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा ट्रामा डोल नसा कैस की यूज की जानकरी लेने के बाद बढ़ लेते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ जैसा कि यह नार्कोटिक ड्रग और न.s.id. हो सकती है व्यक्ति को दोरे आ सकते सीजर हो सकता है पेट में उसको दर्द हो सकता है खाना अपच उसको हो सकता है आट रेट उसकी कम हो सकती है सेर में दर्द रहना यह अलका-अलका चकर आना ऐसा उसको लग सकता है साथ डार्क यूरिन की समझ्या भी उसे हो सकती है और यह क करें दोस्तों आगे के पार्ट में आप जान लेते हैं इस ट्रामाडोल तो परसिटमोल कॉमिनेस की टेबलेट इसकी डोज क्या रहती है कितनी माता में डॉक्टर दॉरा प्रिसकाइब की जाती है और डोज बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों यह जो हो सकती है तो इस टेबलेट का प्रियोग किसी भी शूरत में बिना टॉक्टर Because आप नहीं करें मेना निवेधन है dette इस प्रियोक करें दोसमों ऐसे इसके सामने दोज की बाद की जाए तो मैं यह ज्यादा अवस्यत हो मैं दोज सकते हो ने पर दिन में तीन रही जाए और उनके लिए हाइयर हो बात कि जाए तो आठ टेबिडेट प्रती दिन तक उन्हें डिवाइदे डोस में दी जाती है सैक्रीटि डोक्टर द्वारा और जैसा कि हायर डोस्ट मैंने बता कि मेक्जिमम आठ टेबलेट है तो इसमें जो ट्रामाड में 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 हरेद हो जाता है और यह पर चोटे जो दर्द है उसमें पांस दिन तक सुबह साम डोक्टर दवार प्रिस्केप्ट की जाती है और जो नसा छोड़ते हैं जो कुईट करते हैं एडिक्शन उनको कई बार लंबे समय तक भी दी जाती है लेकिन वो सिर्फ साइकेटिक डॉक्टर दवारा दी जाएगी आप अपने और से लंबे समय तक नहीं ले और ये कोई व्यक्ति है जो एपने मंसे या बिना डॉक्टर के फ्रिस्केप्शन लंबे समय तक हो कोई भी हो तो उन्हें लंबे समय तक लेने पर हैं दवा इंफर्टिलिटी मादब बांजबन भी कर सकती है तो इसका सबसे बड जब Tramadol और Paracetamol टेबलियत लेते हैं तो किस-किस सावधानी का आपको ध्यान रखना चाहिए किसके वार्निंग और प्रिकोशन्स है और किन-किन बीमारियों में किन परिस्तितियों में और किन दवाओं के साथ यह दवा नहीं दी जा सकती तो यदि कोई व्यक्ति है जो Tram Paracetamol बॉक्सिजाइड का सेवन किया हो तो उन्हें भी यह दवा नहीं दी जाएगी साथ कोई पैसेंट है जिसकी उम्र बारा साल से कम है मदब बारा साल से छोटे बच्चे को यह दवा नहीं दी जाती है यदि कोई पैसेंट है जिसको अस्तमा की सिकायते हार्ट प्रोब भी जाएंगी साति कोई पैसेंट है जो महईले पैसेंट है प्रेग्नेंट प्लानिंग करी यह साथ बीच हुडिशन होजाटा उसकी जान फर सकती है तो एलकॉल वाले व्यक्ति को भी दवा नहीं दी जाती और यदि जो मैंने सभी कंडिशन बताई है जो बीमारीं बताई है इन सभी आप पीडित हैं या फेसिंग कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को जुरूर से बता है जैसे कि आपको यह दवा नहीं लिखे यह बहुत ही जाद सेवन बिना डॉक्टर की चला और जितना डॉक्टर ने बता है उतने समय तक ही लें उसी जादा नहीं करें आपको परहसा नहीं कर सकती है तो दोस्तों कंप्लीट इंफोमेसिन में आपको ट्रमा डोल था परहसी टेम और को मिली होगी और वीडियो आपको जूर से पसंद सब्सक्राइब करें इसे दबाएं और और नोटिफिक्स अब क्लिक करें जो आने वाले वीडियो करें सभी नोटिफिशन आपको मिल सकें और सभी वीडियो में आप देख पाएं आप ते अपने दोस्त मोहीत आदिक साथ देख रहेते अपना YouTube चैनल लान अबूट मैडिस तक देख जेख पर अबूट मैडिसान करें एंद पर रहेते तक जैए हैं तक करें तक मेंडेशन आपको मैडिसे क्लिक कारें इसे दौट करें से और सिसमें अवाट देख टून।